नमस्कार दोपहर समाचार में आपका स्वागत है नमस्कार में ब्रिटेन में लाखों प्रदर्शनकारियों ने ब्रेक्जित के अंतिम समझोते पर जनमत संग्रे की मांग की और खेलों में भारत और वेस्ट अंडीस के बीच पांच मैचों की एक दिवसियर क्रिक्ट शंकला के पहले मैच में गुवाहाटी में भारत का तॉस जीट कर गेंदबाजी का फैसला डेनमार्क ओपन बैडमिंटन में आज महला सिंगल्स फाइनल में साइना नहवाल का मुकाबला ताइवान की साइजू यिंग से दोपहर समाचार के साथ मैं जागरिती शर्मा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने आजाद हिंद सरकार के गठन की पिचतरवी वर्षगाट पर आज दिल्ली के लाल किले में आयोजित समारों में राश्ट्रे ध्वच फहराया और आजाद हिंद सरकार की इसमृती में एक विशेश पट्टिका का अनावरण किया इस महत्वपून एतिहासिक आयोजन में इंडियन नेशनल आर्मी के लालती राम, नेताजी सुभास चंडर बोस के भतीजे, चंडर कुमार बोस, संस्कृती मंत्री महेश शर्मा और ब्रिगेडियर आरेस चिक्तरा तथा अन्य गण्यमाने व्यक्ति मौजूद थे इस अबसर पर प्रधान मंत्री ने कहा कि आजाद हिंद सरकार केवल नाम की सरकार नहीं थी, बलकि नेताजी के नेतरितों में इस सरकार ने सभी क्षेत्रों से संबंदित कारिक्रमों का स्रिजन किया था उन्होंने कहा कि नेताजी सुभार चंद्रबोस का एक मातर उद्देश था भारत की आजादी आजाद हिन सरकार के पहले प्रधान मंत्री के रूप में शपत लेते हुए नेता जिन एलान किया था कि इसी लाल किरे पर एक दिन पुरी शान से तिरंगा लहराया जाएगा आजाद हिन सरकार अखंड भारत की सरकार थी अभिभाजित भारत की सरकार थी मैं देश वासियों को आजाद हिन सरकार के 75 वर्ष होने पर बहुत बहुत बधाई देता हूँ श्री नरिंद्र मोदी ने कहा कि भारत विकास के पत पर अग्रसर है लेकिन उसे अब नई उचाईयों को छुना है श्री मोदी ने कहा कि देश की सैन्य शक्ति हमेशा से आत्म रक्षा के लिए रही और रहेगी लेकिन अगर भारत की संप्रभदा को किसी प्रकार की चुनोती मिलती है तो उसका महुतोर जवाब दिया जाएगा जोश चुनून और जज़बा ये तो हमारी सेन्य परंपड़ा का हिस्सा रहाई है अब तक नीफ और आदुनिक हत्यारी शक्ति भी उसके साथ जोड़ी जा रही हमारी सैन्य ताकत हमेंसा आत्म रक्षा के लिए ही रही है और आगे भी रहेगी हमें कभी किसी दूसरे की भूमी का लालच नहीं रहा हमारा सजियों सही त्याहत लेकिन बारत की संप्रभुता के लिए जो भी चुनूती बनेगा उसको दो गुनित ताकत से जवाब मिलेगा प्रधान मंत्री ने कहा कि सशक्त बलों में महिलाओं की समान भागीदारी की नीव नेता जी सुभास चंडर बोस ने रखी थी आजाद हिंद सरकार का गठाने किस अक्तुबर 1943 को आजाद हिंद सरकार के नेता सुभास चंडर बोस की प्रिणा से किया गया था विभारत की निर्वासित अर्स्थाई सरकार के राज्य अध्यक्ष थे। ग्रिस अचिव राजीव गाबा और केंद्रिय अर्ध सैनिक बलों के प्रमुखों ने भी शहीदों को शद्धान जलियर पित की। इस अफसर पर प्रधान मंत्री ने कहा कि सजग पुलिस बलों ने भय और असुरक्षा का माहौल फैलाने की साजिश करने वालों को विफल कर दिया है। देश को शांस करने वाले तत्तों को निराशा हाथ लगती है। देश में डर और असुरक्षा का माहौल पैदा करने की अनेग साजिसों को आप नाकाम किया। ऐसी साजिस हैं जिनकी जानकारी भी बाहर नहीं आपात। ऐसी दिलेरी जिस पर सारवजनिक तौर पर कभी आपको प्रशंसा तक नहीं मिलती। शांती से गुजरने वाला देश का प्रतेकपल, देश वाच्यों का प्रतेकपल आपके इसी करतब्यभाव सेवा भाव से ही संभव है। प्रधान मंत्री ने कहा कि आज के दिन उस जवान को याद किया जाता है जो जम्मू कश्मीर में कानून व्यवस्था और शांती बनाए रखने में मदद कर रहा है तथा आतंकवाद से लड़ रहा है। नकसल प्रभावित इलाखों में तैनाद जवानों को याद करते हुए श्री मोदी ने कहा कि इन जवानों के कारण ही नकसल प्रभावित जिलों की संख्या कम हो रही है। प्रधान मंत्री ने आपदा राहत में सराहनिय योगदान के लिए पुलिस और अर्ध हुसैनिक बलों के लिए नेताजी सुभास चंद्रबोस के नाम पर वार्शिक पुरुसकार की घोशना की। इस समारक का निर्माड नई दिल्ली में छे एकर से अधिक भूमी पर किया गया है। समारक पर 34,846 शहीद पुलिस कर्मियों के नाम अंकित हैं। फ्रधान मंत्री ने इस अफसर पर पुलिस संग्रहाले भी रास्ट्रों को समर्पित किया। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किये जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे ट्विटर हैंडल एट AIRnews Hindi को फॉलो कर सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट newsonair.nic.in पर भी लॉग इन कर सकते हैं। तो modern होगे। Modern नहीं, जिम्मेदार. अब तुम भी बनो और टॉलेट का इस्तिवाल करो. और अपने शहर को स्वच सर्वेक्षन 2019 की रांकिंग में सबसे उपर ले जाएं। आवासन और शेहरी कारे मंत्रा लेद्वारा जनहित में जारी। दो पहर समाचार में आपका फिर स्वाकत है। मुटभेड के दोरान आतंकवादियों की गोली से दो सेन्य कर्मी भी घायल हुए है। केंद्र सरकार ने अधिसूचना जारी कर कहा है कि 34 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सत्र न्यायाले बेनामी लेंदिन कानून के तहत अपराधों की सुनवाई के लिए विशेश न्यायाले के तोर पर कारे करेंगे। वित्मंत्राले द्वारा जारी अधिसूचना में कहा गया है कि बेनामी संपत्ति लेंदे निवारक अधिनियम 1988 के तहत उच्च न्यायालेओं के मुख्य न्यायाधिशों से सलह मश्वरे के बाद विशेश न्यायालेओं संबंधी ये अधिसूचना जारी की गई है। वस्थू और सेवाकर परिशत सचिवाले ने छे राज्यों से कहा है कि वे शीग्रिता से अपील प्राधिकरन स्थापित करें ताकि पीडित अथौरिटी ओफ एडवांस रूलिंग के आदेशों के सिलाफ अपील कर सके। जन आरोग्य योजना के तहत देश भर में एक महीने से भी कम समय में गंभीर बिमारियों से पीडित एक लाख रोगियों ने चिकित सा लाप्राप्त किया है। सुनिश्चित करना, उन्हें सिक्षित करना और समाज में उनकी भागिदारी लाना है। पेश है हमारे कोहमा संबादाता की ग्राउंड रिपोर्ट। लिंगा नुपात में कमी के कारण लोनलेंग जिले में बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ कारिक्रम 2015 में लागू किया गया था। ये कई परिवारों के लिए फायदे मन सावित हुआ है क्योंकि उन्हें बालिका और इसकी शिक्षा के महत्व के बारे में जागरूख किया तंगा गाओं की शिमती कुप नायू ने जागरूखता अभियान से जो कुछ सीखा उस पर अपना अनुभव साजा किया। इस कारिक्रम को सफल बनाने के लिए राजय सरकार ने बारी की से रणनीति तयार की है जिसके कारण इस योजना के कारियन वैन में तेजी आ गई है। साथी योजना की गुडवत्ता में परिवर्टन हुआ है। सरकार के इन प्रियासों से राजय के बालिका और महिलाओं की सामाजिक इस्तती उन्नत होगी आकाश्वानी कोहिमा से आसुनों की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से विशाल शर्मा ये समाचार आकाश्वानी से प्रसारिप किये जा रहे हैं अस्पताल रखेगा खया जन जन आरूग्य और खुश्य हा प्रधान मंत्री जन आरूग्य योजना के अंतरगत पचांस करोड से अधिक लोगों को गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए किसी भी सरकारी और सूची बद्ध निजी अस्पताल में मुप्त स्वास्थ सुविधा मिलेगी और प्रधी वर्ष प्रती परिवार को पांच लाख रुपे तक का स्वास्थि लाब अधिक जानकारी के लिए टोरफी नंबर एक चार पांच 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 या अठारा सो एक सो ग्यारा पांच सो पैसेंट पर कॉल करिंग प्रधान मंत्री जन आरूग्य योजना संकल्प भारत को अयूशमान बनाने का ये आकाश्वानी है ब्रिटेन में अंतिम ब्रेक्जिट समझोते के बारे में जनमत संग्रह कराने की मांग करते हुए प्रतरशन कारीओं ने एक रैली की युवा मतदाताओं ने लंदन के पार्लिययमेंट स्कॉयर में वोट भाष निकाला इसमें लगभक 7 लाख प्रतरशन कारीओं ने भाग लिया रैली को कई संसद सदस्यों का समर्तन भी प्राप्त था जो नए सिरे से मतदान चाहते हैं हालांकि प्रधान मंत्वी टिरिज़ा में फिर से मतदान कराने से इनकार कर चुकी है भारत और वेस्ट इंडीज के बीच पांच एक दिवसी अंदरास्ट्री क्रिकेट मैचों की श्रिंखला का पहला मैच गोआ हाटी में खेला जा रहा है ताज़ा समाचार मिलने तक वेस्ट इंडीज ने 13 वे ओवर में एक विकेट पर 77 रन बना लिये हैं इसे पहले भारत ने टॉस जीत कर वेस्ट इंडीज से बल्ले बाजी करने को कहा डेन्मार्क ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के फाइनल में आज साइना नहवाल का मुकाबला शेश वरियत अप्राप्त चीनी ताइपे की ताइब जू यिंग से होगा कल ओडेन्स में सेमिफाइनल में उन्होंने इंडोनेशिया की ग्रिगोईया मरिस का तुन जूंको महज 30 मिनट में पराजित किया तेल की अंतरास्ट्रेक कीमतें गिरने के कारण आज लगातार चौथे दिन पेट्रोल और डीजल के मूल्य में कमी की गई सरकारी तेल कमपनियों द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार पेट्रोल की कीमत में 25 पेसे और डीजल की कीमत में 17 पेसे प्रति लीटर की कटोती की गई पिछले चार दिन में पेट्रोल की केमत में एक रुपे नौ पैसे और डीजल की केमत में पचास पैसे प्रति लीटर की कमी कीगा चुकी है असम के डिबरुगड में ब्रह्मपुत्रों और अरुणाचल प्रदेश के पासी घात में सियांग नदी का जल इस्तर घट गया है दोनों नदीयां खत्रे के निशान से नीचे बह रही हैं हालांके जिला प्रशासन और जलसन साधन विभाग उपरी असम में कुछ स्थानों में स्थिती पर लगातार नजर रखे हुए है राश्ट्रिय आपदा मोचनबल के दलों को उपरी असम में किसी भी आकस्मिक स्थिती से निपटने के लिए कई स्थानों पर तैनाथ किया गया है असम और अरोनाचल प्रदेश सरकारों ने ब्रह्म पुत्र नदी में बार की आशंका के बारे में अलर्ट जारी किया था और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आजाद हिंद सरकार की 75 वी वर्ष गाठ पर लाल के लिए में रास्ट्रिय ध्वर्स फेराया उन्होंने कहा कि देश की संप्रवता को चुनौती देने वालों को मुह तोड जवाब दिया जाएगा प्रधान मंत्री ने रास्ट्रिय पुलिस उसमारक रास्ट्र को समर्पित किया जमु कश्मीर में कुलगाम जिले के लारू में सुरक्षा बलों के साथ मुटभेड में तीन आतंकवादी मारे गए हैं और दो सेने कर्मी घायल हो गए हैं राजियों और केंदर शासित प्रदेशों के सत्रु नयाया ले बेनामी संपत्ती के लेंदेन के मामलों की सुनवाई विशेश अदालत के तौर पर करेंगे ब्रिटेन में लाखों प्रदर्शनकारियों ने ब्रेक्जित के अंतिम समझोते पर जनमत संग्रे की मांग की है डेनमार्क ओपन बैडमिंटन में आज महला सिंगल्स फाइनल में साइना नहवाल का मुकाबला ताइवान की ताइज जू यिंग से होगा इसके साथ ही दो पहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ नमस्कार